नो घुमाना, नो फिराना, सीधे अपने टॉपिक पर आना। तुरई के पौधे ग्रो हो रहे हैं। मैंने लेट ग्रो किए हैं, पहले ग्रो कर लेती तो अब तक तो vine भी तैयार होती, लेकिन देर आए दुरुस्त आए। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. ये भी ज़रूरी है सलाम करना, तो सब सलामत रहें और मैं भी सलामत रहूँ, मेरी गार्डनिंग भी सलामत रहे। देखिए मैंने यहाँ पर ग्रो बैग ये मेरा पहले से बनाया हुआ है। जब कहीं कंटेनर नहीं मिलते हैं तो मैं इस तरीके के पैकेट्स ले लेती हूँ और उनको फोल्ड कर देती हूँ, नीचे से डोरी से बांध कर गांठ को अंदर किया और बस ग्रो बैग रेडी हो जाता है। उसमें मिट्टी भरकर मैं तैयार रखती हूँ। तो खाद वाद बनकर मिट्टी में तैयार हो गई थी तो मैंने इसी को पलट लिया थोड़ा सा धूप दिखाने के लिए। फिर कुछ चीज़ें मुझे मिलानी भी रहती हैं, जैसे कि धान की भूसी है, रिवर सैंड है, तो उतना उतना मिला देती हूँ जितना कि मुझे लगता है कि हाँ मिट्टी का टेक्सचर देखते हुए कि ये ज़रूरी है। फंगिसाइड के तौर पर मैं या तो कोयले का पाउडर इस्तेमाल करती हूँ या फिर राख का इस्तेमाल कर लेती हूँ, हल्दी भी यूज़ कर सकते हैं। मिट्टी आप देख सकते हैं गमले की पलटी तो ब्लैक ब्लैक हो रही है ना, तो जितना भी किचन वेस्ट मैंने इसके अंदर भरा था तो उसकी खाद इसमें तैयार है। ये है कोयले का पाउडर। एक कोयले का टुकड़ा लिया और बस मोटा मोटा पीस दिया। इससे काफ़ी सॉफ्ट रहती है और थोड़ा सा मॉइस्चर बना भी रहता है, मेंटेन भी करता है कोयला। फंगिसाइड भी होता है, कार्बन का सोर्स भी होता है। सब्जियां उगाने के लिए कोयला पाउडर ज़रूर मिलाना चाहिए। पोटेशियम भी होता है इसमें। साथ में मैंने फ्रेश मिट्टी का भी यूज़ किया है, प्लॉट से जो मंगाते हैं ना उस मिट्टी को। और फिर सबको मिक्स करने के बाद, मिलाने के बाद उस कचरे के ऊपर भर दिया। थोड़ा सा ये मैंने बचा लिया कि जब दबेगी तो साइड साइड से डाल देंगे, तब तक किसी कंटेनर में भर कर रख देंगे। ये रहे तोरई के सीड्स, ये तो मैंने खुद ही अपने घर पर ही रेडी किए हैं और आपने हमारी वीडियोस देखी होंगी जिसमें से मैंने ये सीड्स निकाले हैं और जब तब ध्यान आता है मिट्टी में दबा देती हूँ। इस बारिश को भी पता नहीं क्या बहस हो गई है, जैसे मैं कुछ काम करने लगती हूँ तब ये बरसने लगता है और बस मैं काम रोकती हूँ, बस झट से बंद हो जाता है। तो इतनी देर में बारिश भी हो चुकी, तो मैंने जल्दी जल्दी मिट्टी को समेट दिया और बीजों को भागी इस कंटेनर में रखने के बाद कि बंद होगा तब मैं ग्रो करूँगी, बीमार पड़ जाऊँगी तो क्या मैं बीमारी में गार्डनिंग करूँगी, तो अपना तो ख्याल रखना ही रखना है। तो मैंने यहाँ सीड्स को रख दिया था और अब हम इनको इसी में लगा देते हैं। तो मिट्टी काफ़ी वेल ड्रेन है और जब तक जो कचरा मैंने इसमें नीचे भरा है सीड्स का जर्मिनेशन होगा, थोड़ी जड़ें बढ़ेंगी, तब तक वो गल कर तैयार हो जाएगा। जितने बड़े बीज होते हैं उनके साइज़ से थोड़ा सा बड़ा होल बना लेती हूँ मैं। तो ये खुरपी की जो सरिया है इससे मुझे लग रहा था कि बिल्कुल सूटेबल साइज़ की है।
तो जितने सीड्स है मेरे पास उतने होल मैं बना लेती हूँ और फिर एक एक करके उसको उसी मिट्टी में डाल देंगे। मिट्टी तो गीली है, अभी बारिश भी मेहरबानी करके चुकी है तो इसकी मेहरबानी ऐसे ही बनी रहेगी क्योंकि इस बारिश के पानी से ये बहुत जल्दी जर्मिनेट होंगे। और मैं यहीं पर रखा भी रहने दूँगी तो फिर जर्मिनेशन रेट इंशाअल्लाह बहुत अच्छा होता है। अच्छा, आप ऊपर से भी मिट्टी से कवर कर सकते हैं, लेकिन जब हम वाटरिंग करते हैं तो वो बह जाते हैं, इधर उधर हो जाते हैं, एक जगह इकट्ठा हो जाते हैं। तो बस आप होल बना लीजिए, उसमें दबा दीजिए मिट्टी को अच्छे से बढ़िया से। बहुत गहराई में जाकर मत दबाइएगा, जर्मिनेट तो होंगे नहीं, गल और जाएंगे। तो बस इसी तरीके से मैंने अभी आपको वीडियो की शुरू में जो पौधे दिखाए उसमें अब टू लीव्स आई हैं और इंशाल्लाह वो वाइन बनकर तैयार होगी। मैंने पहले भी काफ़ी बार तुरई के बीजों से तैयार किया वाइन को, फिर बीज भी मेरे घर के ही होते हैं। ये बारिश का पानी भर गया है, इनको हम थोड़ा थोड़ा सा डाल देते हैं और फिर यहीं रखा रहने देंगे। बारिश का पानी मैं इस तरह से बर्तन छोड़ देती हूँ, सीधे रखे हुए भर जाता है खुद ही, फिर मेरे काफ़ी काम आता है। नाइट्रोजन रिच पानी होता है ये। और जो मैंने सेम की बेल को उगा रखा, ये देखिए, ये सारी सब्जियों वाली बेलों के लिए फूलों वाले पौधे बहुत ज़रूरी होते हैं क्योंकि इनको पॉलिनेशन के लिए इंसेक्ट्स चाहिए होते हैं, चिड़िया चाहिए होती, तो इन सब के लिए इंसेक्ट्स आते हैं अट्रैक्ट होके फूलों पर और फिर वो भी पॉलिनेशन करते हैं। तो ये नारी का साग, वो तो पता नहीं कौन सी बेल थी, मुझे आज तक नहीं पता चला। लोग कहते हैं कि वो लौकी है। ये मैंने कटिंग से ग्रो की थी, कितनी बढ़िया तरीके से फैल रही है, तरबूज वो लगा हुआ है। अच्छा चलिए अब चलते हैं, और लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कमेंट कर लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।